Hello students, welcome back to New Era Maths classes. बहुत ही लंबे टाइम के बाद आप लोगों से मुलाकात हो रही है। उम्मीद करती हूँ कि जिनके एग्ज़ाम हो चुके हैं, बहुत अच्छे से आपने एग्ज़ाम दिए हैं, बहुत मेहनत के साथ आप पढ़े हैं, और जिनके अभी जनवरी में स्टार्ट होने वाले हैं, कुछ एक के अभी एग्ज़ाम चल भी रहे हैं, सो आप बहुत ही मन लगाकर पढ़िए और खूब अच्छे से मेहनत करके अपने एग्ज़ाम्स क्लियर कीजिए। ये कुछ थोड़ा सा टाइम पीरियड होता है जिसमें आप अपना कैरियर बिगाड़ भी सकते हो और बना भी सकते हो, है ना। तो बीएससी जो हमारा टाइम पीरियड है, इसमें आपको पढ़ाई पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर आने के बाद कई स्टूडेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तरफ जाते हैं, कई साथ साथ और भी बहुत सारी तैयारी करते हैं। कोई बीएससी का सिलेबस भी टफ है, I mean easy नहीं है, और मतलब साइड बाय साइड आप जो भी काम कर रहे हैं करते रहिए। इसलिए ये टाइम और हमारा माइंड डिस्ट्रैक्शन का भी ये मेन टाइम होता है, एज you know, है ना। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा ज़रूरत है फोकस करने की। तो मैंने आपको कहा था कि दिसंबर में ज़्यादा मैं वीडियोस नहीं डाल पाऊँगी, ये मैं पहले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ। और अब हम कंटिन्यूशन में अपनी पढ़ाई स्टार्ट करेंगे। इवन सेमेस्टर से हम स्टार्ट करते हैं। ओल्ड सेमेस्टर्स के एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं हुए हैं, डोंट वरी, आप इन वीडियोस को एग्ज़ाम के बाद देखिएगा, तब तक आप बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट नहीं होइएगा। कितना सिलेबस हो गया, हम तो पीछे रह गए, ऐसा कुछ भी नहीं है, ओके। लेकिन जिनके एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं, fifth semester, third semester and first semester, वो इवन सेमेस्टर की तरफ मूव कर लीजिए। अगर आप अभी से धीरे-धीरे पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो एग्ज़ाम टाइम में आपको बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, ओके। तो हम इवन सेमेस्टर का सिलेबस स्टार्ट कर रहे हैं और न्यू ईयर पर मैंने बोला था एक तारीख से हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन अभी मेरे पास एक दिन पहले से ही टाइम है, तो क्यों ना हम आज से ही स्टार्ट करते हैं, ओके। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि हमारे सेकंड, फोर्थ और 6th सेमेस्टर में कौन-कौन सी बुक्स रहेंगी, अच्छे से सिलेबस समझेंगे और फिर हम स्टार्ट करेंगे इवन सेमेस्टर का सिलेबस। जिन स्टूडेंट्स की एप्लीकेशन पर भी क्यूरी आ रही है और जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो उनका कोर्स भी फर्स्ट जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। फर्स्ट जनवरी से सारे इवन सेमेस्टर कोर्सेज स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो कंप्लीट कोर्स करना चाहता है student, New Era Maths application download कर सकता है और वहाँ पर आप अपने स्टडी रेगुलर स्टार्ट कर सकते हैं। आपको जैसा कि पता है कि स्टार्टिंग के हंड्रेड या फिफ्टी स्टूडेंट्स को, ऑलमोस्ट हंड्रेड स्टूडेंट्स ही रखते हैं, हंड्रेड स्टूडेंट्स को ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दिया जाता है जबकि एग्ज़ाम हो चुके हैं और जिनको कोर्स एनरोल करना है या अपनी स्टडी रेगुलर स्टार्ट करनी है और जो चाहता है कि एप्लीकेशन पर पढ़ना, तो आप फर्स्टली यानी कि जैसे ही कोर्स लॉन्च होता है तो आप कोर्स एनरोल कीजिए ताकि आप डिस्काउंट में उस कोर्स को ले सकें।
और अपने फ्रेंड्स को भी ये इन्फॉर्मेशन आप दे सकते हैं। सो, आज की वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं कि आपको क्या-क्या पढ़ना है इवन सेमेस्टर्स में। तो सेकंड, फोर्थ और सिक्स सेमेस्टर की हम बात करेंगे, कौन-कौन सी बुक्स आपको पढ़नी है। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बार-बार बता चुकी हूँ, हरियाणा यूनिवर्सिटीज़ में भी सिलेबस डिफरेंट डिफरेंट है, और जैसे सी बी एल यू है या फिर जी जे यूनिवर्सिटी है, तो वहाँ पर, अ, जो सिलेबस है उसको भी हम बताएंगे, डेफिनेटली बताएंगे, अ, क्योंकि हर स्टूडेंट चाहता है कि हमारा भी सिलेबस एक्सप्लेन किया जाए। तो जो भी जिस यूनिवर्सिटी से बिलोंग करता है, अभी मैं आपको जो सिलेबस बता रही हूँ ये आप अपना सिलेबस मैच कीजिएगा, ये, अ, सी बी एल यूनिवर्सिटी या फिर जे जे यूनिवर्सिटी से मैच नहीं करेगा तो आपका भी हम सिलेबस डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो, अ, आप थोड़ा सा वेट कीजिए आप, ठीक है। तो अभी हम सेकेंड सेमेस्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, सेकेंड सेम फर्स्ट बुक आपकी रहेगी number theory, number theory and trigonometry. आप नंबर थ्योरी देखिए, अभी फिफ्थ सेमेस्टर में जीजे यूनिवर्सिटी में नंबर थ्योरी पढ़ा है स्टूडेंट्स ने, है ना। तो जीजे यूनिवर्सिटी का सिलेबस डिफरेंट है और जो एप्लीकेशन पर भी क्यूरीज आती हैं कि, अ, वहाँ पर भी जीजे यूनिवर्सिटी का कंप्लीट सिलेबस बनाया गया है अकॉर्डिंग टू your syllabus. अ, सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ जीजे यूनिवर्सिटी के लिए कंबाइंड कोर्सेज आपको मिल सकते हैं, अ, कहाँ पर, New Era Maths application पर, ओके। तो आप वहाँ पर सर्च कर सकते हो, चाहे आप किसी भी सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, फर्स्ट sem, sem से लेकर सिक्स सेम तक सभी जीजे यूनिवर्सिटी के कोर्सेज अवेलेबल हैं। और जो सी बी एल यू के हैं ये आपके बार आपको सारे मिल जाएंगे, आप जिस भी सेम से बिलोंग करते हैं, ठीक है। सेकंड बुक आपकी रहेगी vector calculus, vector calculus and third one is ordinary differential equation, ordinary differential equation, ठीक है। ये हमारा रहेगा सेकंड सेम का सिलेबस। एम डी यू है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी है, सी डी एल यू है, ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज, आई जी यू है, ठीक है। तो ये ऐसे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें ये सिलेबस पढ़ा जाएगा, ओके। और इसके बाद हम बात करते हैं फोर्थ सेमेस्टर। फोर्थ सेम में first book sequence and series, sequence and series most important. Second, इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और टफ भी मानिएगा, special function and integral transform, ठीक है। And third book is C language and numerical method. अभी तीन चार दिन पहले ही, अ, काफ़ी स्टूडेंट्स के मैसेज आ चुके हैं जिनका, अ, हो चुका है एग्ज़ाम। अ, अभी मुझे लगता है कि एमडी यूनिवर्सिटी के ही एग्ज़ाम कंप्लीट हुए हैं। तो ये, ये मैं आपको बता देती हूँ कि जो सेकंड सेमेस्टर स्टूडेंट है और फोर्थ सेमेस्टर स्टूडेंट जिन्होंने अभी एंटर किया है, जो ओल्ड सेमेस्टर एग्ज़ाम दे करके आए हैं और जो सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, ये ऑलरेडी कोर्स हम कंप्लीट करवा चुके हैं एप्लीकेशन पर, पूरा कोर्स रिकॉर्डेड है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। कोई ऐसा टॉपिक मैं नहीं छोड़ती हूँ जिसमें आपको कहीं भी उलझना पड़े। मीन्स अगर कोई, अ, न्यूमेरिकली कोई अगर प्रॉब्लम आती है तो उसी टाइम आप जो हो वो एप्लीकेशन के चैट सेक्शन पर पूछ सकते हैं, अदरवाइज़ आपको कोई इशू नहीं होगा। तो ये कोर्सेज आप ज्वाइन कर सकते हो। जो सिक्स सेमेस्टर है, सिक्स सेमेस्टर हम एक तारीख से स्टार्ट करेंगे, वन जनवरी से स्टार्ट करेंगे, न्यू ईयर वाले दिन, चाहे उस दिन संडे हो कुछ भी हो, ठीक है, लेकिन हम न्यू ईयर वाले दिन स्टार्ट करेंगे सिक्स सेम कोर्स। ओके, तो सिक्स सेमेस्टर में आपको कौन-कौन से बुक्स पढ़नी है, अ, ये आपकी रहेगी रियल एंड कॉम्प्लेक्स। और फिफ्थ सेमेस्टर में आप पढ़ चुके हो तो आपको आदत भी पड़ गई होगी अभी तक तो सारा थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ने की, क्योंकि जिस-, जो आपने फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़ा है उससे टफ मान के चले, क्योंकि न्यूमेरिकल एनालिसिस फिफ्थ सेमेस्टर का सबसे ईजी पेपर था, है ना। लेकिन अब की बार ऐसा कोई पेपर नहीं है जिसमें आप न्यूमेरिकल की तरह संतुष्ट हो जाइए कि हाँ इसमें तो हमारे स्कोर आएंगे ही आएंगे, है ना। तो मेहनत सिक्स सेमेस्टर में फिफ्थ सेमेस्टर से भी ज़्यादा करनी है आपको। Okay, so first is real and complex analysis. जो आउट ऑफ हरियाणा स्टूडेंट है, अ, उनके भी सिलेबस के बहुत प्रॉब्लम आते हैं, काफ़ी स्टूडेंट सिलेबस सेंड करते हैं। देखिए, हम हर यूनिवर्सिटी के पूरे ऑल ओवर इंडिया के यूनिवर्सिटीज़ के अकॉर्डिंग तो सिलेबस नहीं बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आउट ऑफ हरियाणा स्टूडेंट है और जो कोर्स एनरोल करना चाहते हैं एप्लीकेशन पर, मान लीजिए कि आपका, अ, पूरा सिलेबस मैच नहीं होता है, अगर मान लो आपका सिक्सटी परसेंट सिलेबस मैच होता है और आप चाहते हैं कि मैं सिक्सटी परसेंट तो कवर करूं, ठीक है, यानी कि आपका एक कोर्स में सिक्सटी परसेंट मैच होता है, दूसरे कोर्स में आपका फोर्टी परसेंट मैच होता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बताना है एप्लीकेशन के चैट सेक्शन पर, जो स्टूडेंट इच्छुक है ध्यान से ये बात नोट कीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपका किसी कोर्स में सिक्सटी परसेंट सिलेबस मैच करता है तो आपको उतना ही डिस्काउंट प्रोवाइड किया जाएगा, मीन्स फोर्टी परसेंट आपको डिस्काउंट प्रोवाइड किया जाएगा। आप अपना सिलेबस सेंड करेंगे, हम, अ, उसको चेक करके कि किस कोर्स में आपका कितना सिलेबस मैच करता है, तो आपकी फीस उतनी ही लगेगी जितना ही आपका सिलेबस मैच कर रहा है।
और अगर एक्स्ट्रा कोई डिस्काउंट चल रहा होता है एप्लीकेशन पर, वो उसी में ऐड किया जाएगा। मीन्स अगर मान लो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है तो आपको वहाँ पर सिक्सटी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा अगर आपका सिक्सटी परसेंट सिलेबस मैच कर रहा है, क्योंकि फोर्टी परसेंट आपका मैच नहीं कर रहा तो उसकी फीस नहीं लगेगी। समझ रहे हैं? तो अगर आप सोचते हैं कि नहीं मुझे तो मेरा एक कोर्स कंप्लीट करने के लिए दो कोर्स एनरोल करने पड़ेंगे, तो उसके लिए आपको सिर्फ मुझे इन्फॉर्म करवाना है, चैट सेक्शन पर आपको डालना है कि ये मेरा सिलेबस है और मेरा इन दो कोर्सेज में कंप्लीट होता है, तो वहाँ पर फिर आपको पर्सनली डिस्काउंट प्रोवाइड किया जाएगा। आपकी फ़ीस उतनी ही रहेगी जितना आपका सिलेबस मैच करता है। अगर आपका सिलेबस दो कोर्सेज में मैच हो रहा है तो आपका उन दो कोर्सेज को एनरोल करना तो पड़ेगा ही, लेकिन फ़ीस दोनों में उतनी रहे लगेगी जितनी आपकी एक कोर्स के लिए लगनी है, यानी दोनों कोर्सेज पर आपको डिस्काउंट दिया जाएगा। समझ रहे हैं? तो जो आउट ऑफ हरियाणा स्टूडेंट हैं उनकी भी काफ़ी क्यूरीज आती हैं और बहुत ही मतलब माइंड डिस्टर्ब भी होता है कि हम इन स्टूडेंट्स का सिलेबस नहीं करवा पा रहे हैं, कंप्लीट नहीं करवा पा रहे हैं। अदरवाइज़ तो बहुत सारे सिलेबस हम करवा चुके हैं, बहुत सारा सिलेबस कवर कर चुके हैं। तो मैं आपका सिलेबस मैच होता है लेकिन एक में नहीं, अलग-अलग में होता है, तो उसका भी सोल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, चलिए भाई, 6 सेमेस्टर का जो दूसरा पेपर है linear algebra, most important linear algebra. आपने थर्ड सेमेस्टर में Statics पढ़ा था और Statics में आपने देखा था कि देखो स्टूडेंट बहुत ज़्यादा टफ मानकर चलते हैं Statics को, कुछ उसी तरह का पेपर आपका 6 सेमेस्टर में भी आने वाला है और ये आपका रहेगा डायनामिक, डायनामिक्स। ठीक है, तो ये अभी हम 1 तारीख से स्टार्ट कर रहे हैं, 1 जनवरी से कंबाइंड कोर्स आपको मिल जाएगा। सेपरेट अगर आपको लेना अगर कोई लेना चाहता है तो लीनियर अलजेब्रा, रियल एंड कॉम्प्लेक्स एनालिसिस 1 जनवरी को ही हम लॉन्च करेंगे और लीनियर अलजेब्रा हम स्टार्ट कर चुके हैं, ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, आप उसको एनरोल कर सकते हैं अगर आपको एक कोर्स एनरोल करना है। और डायनामिक और तीनों का कंबाइंड कोर्स, क्योंकि कंबाइंड कोर्स में क्या होता है, सिर्फ आपको फीस में डिस्काउंट दिया जाता है। भाई जो, जो भी स्टूडेंट दो कोर्स एनरोल कर रहा है उसको 20% ऑलरेडी डिस्काउंट दिया जाएगा। और एप्लीकेशन पर जो स्टूडेंट्स फर्स्ट 100 स्टूडेंट होंगे, अगर वो कोर्स अगर एनरोल करते हैं तो उनको 20% यानी कि आपको कंबाइंड कोर्स एनरोल करने पर डायरेक्टली 40% डिस्काउंट मिल रहा है। तो बहुत ही रीजनेबल रेट में है। कोई स्टूडेंट अभी तक केवल एक या दो स्टूडेंट्स की ऐसी क्यूरी आई कि आपकी कोर्सेज जो है वो कॉस्टली हैं। आप मुझे बताइएगा कि इतना ज़्यादा, यानी कि एक एक कोर्सेज में अगर आप देखिएगा सीक्वेंस सीरीज में 80 प्लस लेक्चर्स हैं, special function and integral transform में 80 प्लस लेक्चर्स हैं और इनमें और भी ऐड हो सकते हैं। ठीक है, तो आ, कितनी मतलब आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग, और ऑलरेडी मैं आपको जैसे ही आप कोर्स एनरोल करते हैं आपको डिस्काउंट प्रोवाइड करवाते हैं। तो आप अगर उस टाइम पर एनरोल करते हैं तो बहुत बहुत किफ़ायती आपका रहेगा। ओके, तो ये इन्फॉर्मेशन अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा। बिल्कुल भी कॉस्टली नहीं है, बहुत रिजनेबल रेट में है। अभी भी स्टूडेंट्स कहते हैं कि इतना अच्छा सिलेबस वो कर रहे हैं बहुत ही रिजनेबल रेट में। कहाँ कहाँ तो एक स्टूडेंट्स का मेरे पास मैसेज आया था चैट सेक्शन पर कि मैंने दस हज़ार में कोर्स एनरोल किया है फर्स्ट सेमेस्टर का दस हज़ार में, और कहाँ वो स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ दो हज़ार में कोर्स कंप्लीट कर सकता है, और उस पर भी टाइम टू टाइम डिस्काउंट्स मिलते रहते हैं, अप्रॉक्स ट्वेंटी परसेंट, ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो ये भी हम जैसे फेस्टिवल्स होते हैं तो डिस्काउंट प्रोवाइड करवाते हैं ताकि स्टूडेंट्स जो भी एनरोल नहीं कर पाता है तो कम से कम उसको और भी ज़्यादा बेनिफिट रहे, और भी अच्छे से वो पढ़ाई कर सके कम से कम फीस के अंदर। ओके, तो उस स्टूडेंट्स ने कहा कि मुझे अब क्या करना चाहिए क्योंकि मैं दस हज़ार रुपये का जो कोर्स वहाँ पर ऑफलाइन कोर्स ज्वाइन कर चुका हूँ, जबकि उसको ऑनलाइन कोर्स ज़्यादा समझ आ रहा था जो मैंने ऑनलाइन कोर्स करवाया है बाकायदा ऑफलाइन के। तो ये आप आ, बिल्कुल भी निश्चिंत रहें, ऐसा कोई भी कोर्स नहीं है जिसमें आपकी बहुत ज़्यादा फीस आपसे ली जाएगी, बिल्कुल रिजनेबल रेट में आप कोर्सेज एनरोल कर सकते हैं। ओके, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं कल से अपने यूट्यूब की जर्नी भी और साथ साथ एप्लीकेशन की जर्नी भी, और रेगुलरिटी से हम अपना सेकंड सेमेस्टर जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं ताकि हमारे पास रिवीजन का टाइम रहे और हम लास्ट ईयर पेपर को जो है वो डिस्कस कर सकें। तो ये आपका सिलेबस है तीनों ईयर्स का, जीजेयू का और सीबीएलयू का मैंने अभी आपको बताया, जीजेयू यूनिवर्सिटी एंड सीबीएलयू आपका अभी बताया जाएगा सिलेबस। आप दोनों दोनों यूनिवर्सिटीज़ का ही डिफरेंट है, ऐसा भी नहीं कि दोनों का सेम हो जाए, इन दोनों का ही डिफरेंट है। तो जीजेयू के जो कंबाइंड कोर्सेज हैं वो भी 6 सेमेस्टर का ओनली, वो भी 1 जनवरी को मिलेगा। और बाकी जो कोर्सेज हैं जीजे यूनिवर्सिटी के फर्स्ट से फिफ्थ सेमेस्टर तक, ये सारे के सारे एप्लीकेशन पर ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं। तो जो भी students first, second, third, fourth, fifth जिस भी की सेमेस्टर की रिक्वायरमेंट है आप वहाँ पर सर्च कर सकते हैं। अगर नहीं आपको मिलता है तो आप चैट सेक्शन पर लिखिएगा, आपको लिंक प्रोवाइड किया जाएगा। और फिर भी अगर कोई डाउट है तो आपको नंबर्स मैंने डाले हुए हैं हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। Eight zero five three six double three four double three, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारा नया सेमेस्टर एंड आप सभी स्टूडेंट्स को न्यू ईयर की बहुत बहुत बधाई एडवांस में, और मिलते हैं कल नए वीडियो के साथ। Bye, take care.